अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, NTSE के Physics का जो पोर्शन है वो नियर अबाउट कंप्लीट हमारा हो चुका था और तकरीबन 10 लेक्चर्स के अंदर हम लोगों ने उसके अलग-अलग जो टॉपिक्स हैं उनको कवर किए थे। मुझे उम्मीद है कि आपने, अ, उन 10 लेक्चर्स से Physics वाला जो पोर्शन है, अ, उतना पार्ट जो है वो आपका बहुत अच्छे से कवर कर लिए होंगे। अ, अगले जो मतलब आज का लेक्चर और इसके बाद के और एक दो लेक्चर्स के अंदर जो केमिस्ट्री से रिलेटेड कुछ जो पार्ट है तो वो मैं लेने वाला हूँ। यानी आज हम, अ, बेसिक केमिस्ट्री का वो वाला पार्ट लेंगे जिसका ताल्लुक, अ, पीरियाडिक टेबल से है और गैस इक्वेशंस के साथ में है। ठीक है, तो ये एक बहुत ही बेसिक नौइयत का, यानी बहुत ही बुनियादी नौइयत का, बहुत ही बेसिक टाइप का ये चे-, अ, लेक्चर होने वाला है जो इंशाल्लाह आपको, अ, बहुत सारे कंसेप्ट जो है वो समझने में मदद देगा। ठीक है, तो आइए देखते हैं, सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम लोग। शुरुआत में पहला जो पॉइंट हमको देखना है वो ये है कि दुनिया की हर चीज़ जो है वो एटम से मिलकर बनी है। ओके, यानी जब हम किसी चीज़ को तोड़ते चले जाएं, अ, तो तोड़ते तोड़ते जो आखिरी ज़र्रा जो हमको मिलेगा हम उसे एटम कहते हैं। एटम का मतलब होता है, अ, एक ऐसा पार्टिकल जिसे और ज़्यादा डिवाइड ना किया जा सके। एक्चुअली ये जो वर्ड एटम है तो ये इस तरह से है, ए प्लस टम। ओके, ये जो टॉम है इसका मतलब होता है डिवाइड होना, और उसके साथ में जब हम आ लगाते हैं तो उसका मतलब होता है डिवाइड ना होने वाला। तो इस तरह से एटम का मतलब होता है एक ऐसा पार्टिकल जिसे तकसीम ना किया जा सके। ओके, तो ये थी डेफिनेशन एटम की। अब हम देखते हैं कि एटम का स्ट्रक्चर क्या होता है। तो एटम जो है वो आप याद रखिए कि एटम बुनियादी तौर पर वो गोल होता है। गोल मतलब कुर्रा नुमा, स्फेरिकल, हम इसे इंग्लिश में, अ, स्फेरिकल कहेंगे और उर्दू में हम इसे कहेंगे कुर्रवी। ठीक है, अब कुर्रवी एटम जो है तो इसके अंदर एक्चुअली ये कैसा रहेगा, यानी ये जो गोल कुर्रा जो मैंने यहाँ पे बनाया हूँ तो ये रियल में क्या होता है, तो आप लोग ध्यान में रखना कि इसके बिल्कुल बीचों बीच में एक ऐसा छोटा सा सॉलिड एक कुर्रा रहेगा। इस जगह पर बीच में ये जो चीज़ है तो ये एक सॉलिड स्फीयर है, इसके अंदर छोटा सा गोल, और इस सॉलिड स्फीयर के अंदर दो तरह के पार्टिकल्स होते हैं। नंबर वन, इसके अंदर जैसे मैं ये ग्रीन कलर से जो बता रहा हूँ तो ये प्रोटॉन्स होते हैं, और प्रोटॉन के अलावा, अ, इनके अंदर और पार्टिकल्स होते हैं, अ, दूसरे, जिनको मैं ये ब्लैक कलर से बता रहा हूँ, तो इनको हम न्यूट्रॉन कहेंगे। ओके, मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि ये जो बीच में जो सॉलिड स्फीयर जो है, तो इस सॉलिड स्फीयर को, ये सॉलिड होता है, ठोस होता है, अ, इसे हम कहेंगे न्यूक्लियस।
वो उर्दू में हम इसे कहेंगे मरकज़ा। ओके, तो ये हो गया न्यूक्लियस, मरकज़ा। और उसके अंदर दो तरह के पार्टिकल हमको नज़र आ रहे हैं, तो कौन दो लोग हैं उसके अंदर? एक है प्रोटॉन और एक है न्यूट्रॉन। तो चलो मैं यहाँ पे उनके नाम जो है वो लिखते चले जाता हूँ। सबसे पहले मैंने नाम बताया आपको <clears throat> प्रोटॉन्स का, और दूसरे नंबर पर जो है वो है न्यूट्रॉन्स। आप याद रखना कि इनके चार्जेस भी हैं। प्रोटॉन जो है ये हमेशा पॉजिटिव चार्ज होता है और न्यूट्रॉन जो है इनका चार्ज ज़ीरो होता है, मतलब ये चार्जलेस है, न्यूट्रल है। इसीलिए इनको आ, उर्दू में मतलब एक्चुअली ये बोला जाता है कि ये बरकी एतबार से मोतदिल होते हैं, यानी इनका कोई चार्ज नहीं होता और प्रोटॉन के ऊपर पॉजिटिव बरकी बार होता है। ठीक है, अब ये हो गया एटम का कोर, यानी एटम का बीचों बीच वाला हिस्सा, मरकज़ी हिस्सा। अब सवाल ये आएगा कि मरकज़े के चारों तरफ ये जो खाली, ये जो जगह है ये क्या है? तो यहाँ पर आप याद रखिए कि ये पूरा एरिया जो है, ये पूरे एरिया के अंदर बेसिकली यहाँ पर खला होती है। खला मतलब वैक्यूम, पूरी तरह से खला है, खाली जगह। और इस खाली जगह के अंदर यहाँ पर सर्क्यूलर ऑर्बिट होंगे और उन ऑर्बिट्स के अंदर इलेक्ट्रॉन जो है वो तीसरा ज़र्रा जो है इलेक्ट्रॉन, वो इसके अंदर घूमते रहेंगे। जैसे मान लो कि यहाँ पर ये एक ऑर्बिट है तो इसके अंदर ये ऐसे इलेक्ट्रॉन, ओके, इसके बाद ये दूसरा एक ऑर्बिट है तो इसके अंदर यहाँ पे ये ऐसे इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन इसके अंदर घूमते रहेंगे। यहाँ पे ध्यान में रखिए कि इलेक्ट्रॉन जो है वो हमेशा निगेटिव होते हैं, मतलब ये यहाँ पर proton number one, neutron number two, और अब नंबर तीन मैं यहाँ लिख देता हूँ इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन जो है वो हमेशा निगेटिव होते हैं, उनका जो बरकी बार है वो मनफी माना जाता। ओके, तो ये कहानी है एटम के स्ट्रक्चर की। बेसिकली एटम का स्ट्रक्चर ऐसा होता है। ओके, मुझे पूरा यकीन है कि आपको ये इतना पूरी ये ये जो पिक्चर है, ये जो पूरी डिटेल्स है, ये समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलो अब हम इसको आगे बढ़ाते हैं। अब आप यहाँ पर एक चीज़ ध्यान में रखिए कि किसी भी एटम के अंदर जब हम दुनिया के किसी अंसर का, कोई भी अंसर अगर आप लेंगे, अंसर यानी एलिमेंट जिसे कहते हैं, ओके, तो अगर आप किसी अंसर का एटम लेते हैं, मतलब जौहर, उर्दू में हम उसे जौहर कहेंगे, तो इसके अंदर आप देखेंगे कि प्रोटॉन्स की जो तादाद है वो हमेशा इलेक्ट्रॉन्स की तादाद से इक्वल होती है। प्रोटॉन की तादाद हमेशा इलेक्ट्रॉन्स की तादाद से इक्वल होती है, यानी दोनों सेम रहेंगे। और इसका मतलब ये हुआ कि जितना पॉजिटिव बरकी बार है उतना निगेटिव बरकी बार है। तो अगर पॉजिटिव और निगेटिव बरकी बार की तादाद अगर इक्वल हो जाती है तो जब आप इसका टोटल चार्ज निकालेंगे, मतलब टोटल बरकी बार निकालेंगे, तो ज़ीरो आएगा। तो यही रीज़न है कि एटम जो होता है वो हमेशा ज़ीरो चार्ज वाला होता है। एटम के ऊपर कोई बरकी बार नहीं होता, वो चार्जलेस होता है, मोतदिल होता है। ओके, करेक्ट, इतना समझ में आया सब लोगों को। अब हम इसको और आगे बढ़ाते हैं।
अब आप एक चीज़ देखिए कि जब आप कोई एलिमेंट लेते हैं, जैसे मान लो कि मैंने कोई एक एलिमेंट लिया एक्स, तो इसमें मैं दो बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जो है वो मैं बनाऊंगा। एक कंसेप्ट जो है जिसे कहते हैं जेड, एटॉमिक नंबर, और एक कहते हैं ए जिसे कहते हैं मास नंबर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यानी ये वो बेसिक पार्ट है जो अगर आपको आता है तो ही आप केमिस्ट्री के अंदर आगे जो है वो डेवलप हो सकते हैं, यानी आगे की सारी दास्तान जो है वो यहीं से स्टार्ट होती है। तो सबसे पहले सवाल आएगा कि एटॉमिक नंबर, उर्दू में हम कहेंगे जौहरी अदद, तो ये क्या चीज़ है? तो एटॉमिक नंबर मतलब Z, इसका मतलब होता है प्रोटॉन्स की तादाद। एकदम क्लियर अंदाज में याद रखो आप लोग, number of proton. Atomic number का मतलब होता है प्रोटॉन्स की तादाद, यानी एटम के मरकज़े के अंदर जितने प्रोटॉन होंगे, पॉजिटिव पार्टिकल जितने होंगे, उनकी तादाद को प्रोटॉन्स, प्रो, प्रोटॉन जो है उनको हम एटॉमिक नंबर कहेंगे Z। और उसी तरीके से दूसरा जो कंसेप्ट है वो है मास नंबर, मतलब ए। तो अब ये मास नंबर क्या होता है? तो मास नंबर का मतलब रहेगा प्रोटॉन्स और उसके साथ में आप न्यूट्रॉन्स को मिला दो। तो अगर आपने प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की टोटल तादाद अगर निकाल लिए, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल मजमूई तादाद अगर बनाते हैं, वो मास नंबर है, मतलब उसे कमैयत अदद कहेंगे और उसको ए से ज़ाहिर करेंगे। उसको यहाँ लिखते हैं ना तो यहाँ भी लिख सकते हैं, यानी अगर आप चाहो तो इस ए को यहाँ लिखने की बजाय यहाँ भी लिख सकते हो। तो दो तरीके हैं उसके। आ, मेरा तो मुझे आम तौर पे उसकी यानी आदत जो है लिखने की वो ये है कि मैं यहाँ लिखता हूँ राइट साइड में, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप इस तरीके से उसको लिख सकते हैं, ठीक है। तो क्या समझ में आया? एटॉमिक नंबर मतलब नंबर ऑफ प्रोटॉन, प्रोटॉन्स की तादाद, और मास नंबर यानी कमैयत अदद मतलब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की टोटल तादाद, ठीक है। तो ये था एटम का ओवरऑल, मतलब इतनी डिटेल्स आपको ध्यान में रखना है। अब आप एक चीज़ देखो कि ये डेफिनेशन के अंदर, यानी दोनों की डेफिनेशन में, एटॉमिक नंबर में भी और मास नंबर में भी प्रोटॉन का जिक्र आया, न्यूट्रॉन का जिक्र आया, लेकिन इलेक्ट्रॉन का जिक्र नहीं आया। तो उसका रीज़न ये है कि इलेक्ट्रॉन जो है वो ऑथेंटिक नहीं रहते। एक्चुअली इलेक्ट्रॉन का जो नंबर है वो बदलते रहता है। इलेक्ट्रॉन कभी कम हो सकते, कभी ज़्यादा हो जाते, वो ऑर्बिट में घूमते रहते हैं। इसलिए होता यह है कि बहुत सारे अनासिर ऐसे रहते हैं जो इलेक्ट्रॉन आराम से दे देते, बहुत सारे एलिमेंट्स ऐसे रहते हैं जो इलेक्ट्रॉन लेने का काम कर लेते। इस वजह से इलेक्ट्रॉन की तादाद कभी बढ़ जाती, कभी कम हो जाती। इसलिए एटॉमिक नंबर में और मास नंबर में इलेक्ट्रॉन्स को नहीं रखा गया। इलेक्ट्रॉन्स का जो नंबर है वो बदलने वाला नंबर है, इसलिए एटॉमिक नंबर का मतलब होगा नंबर ऑफ प्रोटॉन और मास नंबर का मतलब होगा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की मजमूई तादाद। क्लियर? इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का कोई तज़किरा नहीं है। चलो अब चलते हैं हम लोग और आगे, यानी अब अगली स्टेप पर चलते हैं जहां से अब बेसिकली केमिस्ट्री का स्टार्ट होता है। तो देखिए, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि एक एलिमेंट मान लो कि एक्स है, ओके, तो इस एलिमेंट का जो एटॉमिक नंबर है उसको यहाँ लिखेंगे नीचे लेफ्ट साइड में, और जो मास नंबर है उसको ऊपर लिखेंगे राइट लेफ्ट में या राइट में। तो चलो यहाँ मैं लिख देता हूँ उसको, ए को, मास नंबर को। ये है नंबर ऑफ प्रोटॉन और ये है नंबर ऑफ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों की टोटल तादाद, ठीक है। तो अगर मान लो इसी फॉर्मूले को बेस बनाकर अगर आपसे कुछ सवालात अगर पूछ लिए जाएं number of electron, number of proton, number of neutron के ताल्लुक से, तो आपको वो करते आना चाहिए। तो मैं एक काम करता हूँ, जस्ट आपकी मतलब आइडियाज़ क्लियर करने के लिए मैं एक मिसाल पहले आपको करा देता हूँ, ठीक है। देखिए, मान लो आपसे ये पूछा जाए कि एक एलिमेंट है यूरेनियम जिसका एटॉमिक नंबर है 92 और मास नंबर है 238। ओके, ये मान लो आपको दिया जाए सवाल के अंदर ऐसा दिया जाए कि यूरेनियम 92 238, इस ये जो आंसर है, ये जो धात है, तो इसके लिए number of neutrons, number of protons, number of electrons, ये सब मालूम करो। मतलब आपको इलेक्ट्रॉन मालूम करना है, न्यूट्रॉन मालूम करना है और प्रोटॉन्स भी मालूम करना है। अगर ये सवाल आपसे पूछ लिया जाए तो आप इसको कैसा करोगे? बहुत ही आसान है। आप लोग देखो, सबसे पहले जैसे अलामत जो दी गई है यूरेनियम की अलामत के नीचे यहाँ पे 92 है, नीचे वाला नंबर हमेशा Z होता है तो Z is equal to 92, ऊपर वाला नंबर A होता है मतलब A is equal to 238। Okay, ये पहले हमने Z और A के रूप में लिख लिए। अब हम यहाँ पे डेफिनेशन बनाने की कोशिश करते हैं। आप देखो Z का मतलब होता है number of proton. Okay, Z क्या है, एटॉमिक नंबर क्या है, नंबर ऑफ प्रोटॉन। तो इसका मतलब यहाँ पर मैं लिखूंगा number of protons is equal to 92, यानी मुझे नंबर ऑफ प्रोटॉन मिल गए। ओके, तो number of proton is equal to 92। यहाँ पर ये ए जो है ये मास नंबर है, और मास नंबर की जो कंसेप्ट है वो ये होता है कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की तादाद। इसका मतलब यहाँ पर मैं बोलूँगा कि प्रोटॉन्स प्लस न्यूट्रॉन्स, इनकी मजमूई तादाद जो है वो 238 है। लेकिन यहाँ से मुझे क्या पता चला कि प्रोटॉन कितने हैं, 92, तो मैं यहाँ प्रोटॉन की तादाद 92 ले लूँगा, तो 92 plus neutron is equal to 238, बराबर है। मैंने प्रोटॉन्स की तादाद यहाँ से उठा लिया तो वो 92 आ गया। अब ये 92 को उधर भेज दो, यह आ जाएगा n is equal to 238 minus 92, तो इसका मतलब n is equal to कितना आएगा, 8 में से 2 गए बचे 6, यहाँ पे 13, 13 में से 9 गए बचेंगे 4, और ये एक का एक 146। ओके, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो प्रोटॉन जो है इनकी तादाद मिली 92, न्यूट्रॉन जो है उनकी तादाद मिली 146, अब बाकी बचे इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पर आप फिर से वो जो कंसेप्ट याद करो, पहला जो मैंने भी आपको बताया था कि दुनिया का कोई भी एटम न्यूट्रल होता है, दुनिया का हर एटम न्यूट्रल होता है, मतलब उसके ऊपर टोटल चार्ज ज़ीरो होता है। अब यहाँ पर एक मामला आएगा कि प्रोटॉन 92 है, इसका मतलब ये 92 पॉजिटिव है। ओके, प्लस इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन कितने होना चाहिए कि टोटल ओवरऑल जो चार्ज है वो ज़ीरो हो जाए। तो जाहिर है ये इक्वेशन कुछ ऐसी बनेगी, proton plus electron is equal to zero. Okay, यानी जितने इलेक्ट्रॉन, जितने इलेक्ट्रॉन होंगे उतने ही प्रोटॉन आएंगे, ताकि टोटल मिलाकर उनका आंसर ज़ीरो आ जाए। तो इसका मतलब ये होगा कि ये जो निगेटिव इलेक्ट्रॉन जो है इनकी तादाद भी 92 होना चाहिए। जितने प्रोटॉन हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन होंगे। फ़र्क सिर्फ इतना रहेगा कि प्रोटॉन की जो तादाद है, प्रोटॉन का जो चार्ज है वो प्लस 92 मानेंगे और इलेक्ट्रॉन जो रहेगा उनका चार्ज माइनस 92 मानेंगे, ताकि ओवरऑल मिलाकर यूरेनियम का जो एटम है वो ज़ीरो हो जाए। ज़ीरो मतलब ज़ीरो इलेक्ट्रिकल चार्ज वाला हो जाए। तो इलेक्ट्रॉन की जो तादाद है वो प्रोटॉन से इक्वल आ जाएगी, मतलब 92। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा कि इलेक्ट्रॉन की जो तादाद है वो 92 है। ओके, मुझे उम्मीद है कि आपको ये एकदम बेसिक किस्म के जो कैलकुलेशंस है तो ये समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से अगर आपको कोई अना, कोई आंसर अगर आपको दिया जाए, कोई भी एलिमेंट अगर आपको दिया जाए तो उस पर से आप नंबर ऑफ प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन मालूम कर सकते हो। ओके, आ, एक छोटा सा एक सवाल जो है वो मैं आपको दे देता हूँ ताकि आप उसको, आ, ख़ुद से जो है वो हल, हल, हल कर सको और आ, उससे आपकी एक प्रैक्टिस हो जाएगी। ओके, आप देखिए एक बहुत ही एक एलिमेंट, बहुत ही रिएक्टिव एक एलिमेंट है जिसके बारे में आप जानते हो, वो है सोडियम और उसका सिंबल है Na। तो उसका एटॉमिक नंबर है 11 और मान लो कि उसका मास नंबर 24 है। तो आपको बताना है कि इसमें इलेक्ट्रॉन कितने हैं, प्रोटॉन कितने हैं और न्यूट्रॉन्स कितने हैं। ये आपके लिए होमवर्क है, इसका जवाब आप मुझे कमेंट्स में दे सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया एक बेसिक पॉइंट पहला। ओके, अब हम थोड़ा सा अपना टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। आप देखिए, जब हम किसी एलिमेंट यानी X लेते हैं और उसका मान लो कि एटॉमिक नंबर Z है और उसका मास नंबर A है, तो दुनिया में मतलब जब अलग-अलग जो साइंटिस्ट जो गुजरे हैं उन्होंने जब अलग-अलग एलिमेंट्स की उनकी अलग-अलग उनकी प्रॉपर्टीज़ जो है, उनकी जो खसूसियात है, जब उनकी उन्होंने स्टडी करना शुरू किए तो पहले उनका ध्यान इस पर गया, atomic number, atomic mass number पर। ओके, इसको एटॉमिक मास नंबर भी कहते हैं और सिर्फ मास नंबर भी कहते हैं। ओके, तो उनके दिमाग में यह आया कि जितने भी एलिमेंट्स हैं उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़, केमिकल प्रॉपर्टीज़ जो है वो मास नंबर पे डिपेंड होना चाहिए।
ऐसा जिसका ख्याल था उस साइंटिस्ट का नाम है मेंडेलीफ। तो मेंडेलीफ ने क्या किया, इस ख्याल को बुनियाद बना करके जो अंसर जो जो भी दुनिया में जो अनासिर हैं, दुनिया में जो चीज़ें हैं, वो तमाम चीज़ों की फ़िज़िकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ जो है वो उनके मास नंबर पर डिपेंड करेगी, यानी मास नंबर के साथ मास नंबर का वो फंक्शन होंगी। इसलिए उसने इसको बेस बनाया और फिर अपना एक पीरियाडिक टेबल तैयार करा। जो पीरियाडिक टेबल, जो दौरी जदूल उसने बनाया, हम उसे मेंडेलीफ पीरियाडिक टेबल कहते हैं। ओके, फिर पता चला कि इस पीरियाडिक टेबल के अंदर बहुत सारे ड्रॉबैक्स थे, बहुत सारी उसके अंदर लिमिटेशंस है, कुछ कमियां हैं उसके अंदर, एलिमेंट जो है वो आगे पीछे हो गए, कुछ बहुत ज़्यादा मतलब ऐसा क्या बोलेंगे हम उसे कि बहुत ज़्यादा इफ़िशियंट टाइप का पीरियाडिक टेबल हमको नहीं मिला मेंडेलीफ का, बराबर है। तो इसीलिए क्या हुआ कि इस चीज़ में ये डेवलपमेंट्स और आगे होते चले गए और उसमें रिसर्च चलती रही और आगे नए नए लोग उसमें चीज़ें करते रहे। हालांकि मेंडेलीफ पीरियाडिक टेबल जो है वो इस इन तमाम चीज़ों का बेस है, हम उसको आ, किसी भी तरह से हम आ, उसको छोड़ नहीं सकते हैं, वो हमारी बुनियाद है। मतलब यहाँ से आ, एक सिस्टमेटिक केमिस्ट्री जिसको बोलेंगे वो स्टार्ट होती है, ठीक है। तो बहरहाल हुआ ये कि आगे चलकर जब इसमें रिसर्च हुई अलग अलग एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज़ की और उनकी खुसूसियात की, तो मोजले नाम के एक साइंटिस्ट आए। उन्होंने ये बताया कि कोई भी एलिमेंट की जो प्रॉपर्टीज़ है वो ए पर डिपेंड नहीं होते, मतलब मास नंबर पे डिपेंड नहीं होते, बल्कि एटॉमिक नंबर पे डिपेंड होते हैं, मतलब जेड पर। और इस चीज़ को बेस बना करके जितनी भी एलिमेंट्स की जो प्रॉपर्टीज़ हैं, फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ जो हैं, वो पीरियाडिक फंक्शन है एटॉमिक नंबर के, यानी जौहरी अदद के। इसको जौहरी अदद बोलेंगे उर्दू में, इसको कमियत अदद बोलेंगे। तो जौहरी अदद के तफ़ाउल होंगे। तफ़ाउल का मतलब होता है फंक्शन होना, यानी डिपेंड होना। तो मोजले ने जब ये कानून बनाया कि दुनिया के जितने भी अंसर हैं, जितने भी अनासिर हैं, जितने भी एलिमेंट्स हैं, उनकी फिज़िकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़, मतलब कीमियाई और तबई खुसूसियात जो है वो उनके जौहरी अदद पर यानी एटॉमिक नंबर पे डिपेंड होते हैं। इस चीज़ को कहते हैं मोजले का कानून, पीरियाडिक लॉ बोलते हैं इसे, मोजलेस पीरियाडिक लॉ। और फिर इसको बेस बनाकर उसने एक पूरे एलिमेंट जो उसको पता थे उन सबको उसने अरेंज किया, और जब उसने उनको अरेंज किया तो जो चीज़ हमको मिली वो मिली एक पीरियाडिक टेबल। ओके, वो जो उसको उसे हम कहते हैं मोजले का मॉडर्न पीरियाडिक टेबल, यानी वो जदीद दौरी जदूल है, मॉडर्न पीरियाडिक टेबल है। अब इस पीरियाडिक टेबल के अंदर आ, अगर हम ये इस तरह से मतलब खड़े वाले अगर हम कॉलम्स की अगर बात करेंगे तो वो कॉलम जो है वो वन से लेकर एटीन तक जाते हैं।
यानी टोटल इनको ग्रुप कहते हैं, ये सब ग्रुप हैं। तो फर्स्ट ग्रुप, सेकंड ग्रुप, ऐसा करते करते देयर आर 18 ग्रुप्स। और इसी तरह से जब हम ऐसे आड़ी लाइनों में अगर जब बात करेंगे तो इसके अंदर ये जो आड़ी लाइनें जो आएंगी इनको हम पीरियड्स कहते हैं, दौर, उर्दू में दौर कहेंगे। तो ऐसे टोटल मिलाकर 7 हैं, यानी इस साइड में यहाँ पर 1 2 7 ऐसे 7 अलग-अलग दौर या पीरियड जो है वो होते हैं। तो दुनिया के सारे एलिमेंट जो है उसने उनको इस तरीके से 18 ग्रुप्स में और 7 पीरियड्स के अंदर बहुत ही ख़ास स्टाइल में बहुत ही बढ़िया तरीके से उसने, अ, अरेंज कर दिया। और ये जो अरेंजमेंट जो था पीरियाडिक, मॉडर्न पीरियाडिक टेबल का, तो, अ, इसके अंदर आज, अ, दुनिया के सारे एलिमेंट जो है वो इस टेबल के अंदर जो है वो मौजूद हैं। हम इस टेबल को देखकर बहुत सारी चीज़ों की स्टडी कर सकते हैं। अ, इस वक्त आपके स्क्रीन के ऊपर जो पीरियडिक टेबल जो नज़र आ रहा है, आप देखिए, अ, इसको देखकर हमको एक चीज़ समझ में आती, वो ये है कि दुनिया में जितने भी एलिमेंट्स हैं उन तमाम एलिमेंट्स का एक बड़ा हिस्सा, बड़ी तादाद जो है वो मेटल्स की है, धातों की। ओके, धातों का जो मतलब है यानी, अ, वो लोग जो इलेक्ट्रॉन देते हैं, जिनके पास आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन होते हैं, आज़ाद इलेक्ट्रॉन, और वो आज़ाद इलेक्ट्रॉन खोदने की मतलब इलेक्ट्रॉन देने की जिनमें एबिलिटी होती है उनको हम मेटल्स कहेंगे। तो ऐसे लोग बड़े हैं, ज़्यादा हैं, यानी तादाद में ज़्यादा हैं। अ, इसी तरह से आप देखिए इनके अंदर एक पर्टिकुलर जगह पर आपको दिख रहा है मेटेलॉइड्स, मेटल, यानी सबसे पहले तो हमको क्या दिखा, मेटल्स, जो सबसे ज़्यादा तादाद में है। फिर मामला हमको नज़र आ रहा है मेटेलॉइड्स का, उर्दू में हम इसे, इनको हम उर्दू में कहेंगे धात और इनको हम कहेंगे धात नुमा। तो मेटेलॉइड्स ये कुछ इन, अन, आ, कुछ एलिमेंट्स हैं, कुछ अनासिर हैं, आ, गिनती में है बिल्कुल, आ, 6-7 अनासिर जो आपको बिल्कुल अलग कलर से नज़र आ रहे हैं पीरियडिक टेबल के अंदर। ओके, आप एक बार देखिए और अच्छे से उनको। तो ये जो मेटेलॉइड्स हैं ये एक्चुअली मेटल्स और नॉन मेटल्स के बीच में है, इनकी खसूसियात जो हैं। तो, अ, इनके बाद जो है अगला जो मामला आता है नॉन मेटल्स का, अ, ये भी तादाद में कम है, इनको हम लोग कहेंगे अधात। अधात यानी धात का उल्टा। ओके, ये वो लोग हैं जो इलेक्ट्रॉन लेने का काम करते हैं। तो ये मेटल्स की तारीफ़ आप याद रखो, मेटल्स की तारीफ़ रहेगी ऐसे अनासिर जो इलेक्ट्रॉन देने का काम करते। नॉन मेटल्स ऐसे इलेक्ट्रॉन, ऐसे एलिमेंट्स जो इलेक्ट्रॉन लेने का काम करेंगे उसको हम अधात कहेंगे। और इन दोनों के बीच वाली प्रॉपर्टीज़ के अंदर कुछ लोग हैं उनको हम मेटेलॉइड्स कहेंगे या धात नुमा कहेंगे। ओके, क्लियर। तो ये था, अ, पीरियडिक टेबल का एक ओवरऑल बाहर बाहर से इसका ये एक लुक, यानी ऐसा पीरियडिक टेबल होता है और उसमें अनासिर इस तरह से हैं। ठीक है, इनमें सबसे बड़ी तादाद जो है वो मेटल्स की है, सबसे कम तादाद जो है वो मेटेलॉइड्स की है, और एवरेज में जो है मतलब मिडिल में वो नॉन मेटल्स हैं। चलो ठीक है, अब हम देखते हैं कि पीरियाडिक टेबल के अंदर जो एलिमेंट्स को जो बिठाए गए तो उनको कोई ना कोई ख़ास, अ, तरतीब जो उनके अंदर है वो क्या है। तो देखिए सबसे पहला जो आंसर है आप देखो वो है हाइड्रोजन।
याद रखना हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन है और मास नंबर भी वन है। तो अगर हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन और मास नंबर वन है तो पीरियाडिक टेबल में इसकी पोजीशन वन नंबर पे आएगी, क्योंकि पीरियाडिक टेबल के अंदर जेड को बेस बनाया गया। तो पहला जो खाना आएगा पीरियाडिक टेबल का, डेफिनेटली वहाँ पर z is equal to one पर हमको हाइड्रोजन को ही लेना पड़ेगा। ओके, फिर अगला जो मामला आता है हाइड्रोजन के बाद वो आता है हीलियम का, जिसका एटॉमिक नंबर दो है और मास नंबर चार है। तो अब इसको हमको नंबर टू है तो z is equal to two मतलब इसको सेकंड खाने में बिठाना चाहिए था, बराबर है, हाइड्रोजन के बाजू में। लेकिन मामला ये है कि हीलियम जो है वो एक इनर्ट गैस है, एक इनर्ट गैस मतलब गैर आमिल गैस है, और दुनिया की जितनी भी गैर आमिल गैसेस हैं उनको आखिरी वाले ग्रुप में बिठा कर रखा गया, यानी जो 18 नंबर वाला जो ग्रुप है उसको ज़ीरो ग्रुप कहा जाता, ये आप याद रखो, ज़ीरो ग्रुप। तो उसके अंदर पहले नंबर पे हीलियम को बिठाया गया, हीलियम टू फोर, और फिर इसके बाद इस फैमिली के बाकी मेंबर्स उसके नीचे आते हैं। ओके, जैसे हीलियम है, उसके बाद है नियॉन, फिर एरेगॉन, जीनॉन, क्रिप्टॉन वगैरह वगैरह। तो ये सब के सब लोग इस जगह पर आएंगे ज़ीरो ग्रुप्स के अंदर, ये सब इनर्ट गैसेस हैं। ठीक है, वैसे ये ग्रुप जो है ज़ीरो ग्रुप नाम है उसका, वैसे वो 18 नंबर का ग्रुप है, यानी लास्ट वाला। तो एकदम शुरू का पहला जो ग्रुप है उसमें हाइड्रोजन को बिठाया गया, एकदम लास्ट वाला जो ग्रुप है उसके अंदर हीलियम को बिठाया गया। ठीक है, अब जाहिर सी बात है इसके बाद z is equal to three का मामला आएगा। तो जब z is equal to three की बात आएगी तो उसको यहाँ बिठाया गया हाइड्रोजन से नीचे, वो होता है लिथियम थ्री, एटॉमिक नंबर उसका तीन, मास नंबर उसका छः। अब सवाल आएगा कि इसके बाद चार आएगा तो बेरिलियम, तो लिथियम के बाद जो बेरिलियम जब आएगा तो यानी एटॉमिक नंबर फोर, तो फिर उसको इसके बाजू में बिठाना पड़ेगा, यानी इसके बाजू में यहाँ पर फिर बेरिलियम आएगा, फिर उसके बाद आएगा बोरॉन, फिर कार्बन, और इस तरीके से अनासिर एक के बाद एक आते जाएंगे। ठीक है, तो ये तरीका था, इसका एटॉमिक नंबर चार, इसका एटॉमिक नंबर पाँच, बोरॉन के बाद कार्बन, उसका एटॉमिक नंबर छः, एक के बाद एक। आप देखो बिल्कुल सीरियल नंबर से उनको बिठाए गए, इसके अंदर कोई कहीं पर भी डिस्क्रिपेंसी नहीं है, मतलब कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है कहीं पर भी कि कहीं कोई आगे या पीछे हो गया है, सब लोग बिल्कुल तरतीब में बैठे बैठे हुए हैं। ठीक है, अब ये था मामला एलिमेंट्स को बिठाने का, यानी एलिमेंट्स को अलग अलग खानों में बिठाने का। अब इनको अलग अलग खानों में बिठाने के बाद एक ख़ास जो चीज़ जो नज़र आई वो ये थी कि जो पहला जो ग्रुप है उसके अंदर जो एलिमेंट्स हैं वो दुनिया के सबसे ज़्यादा रिएक्टिव मेटल्स हैं, हाइड्रोजन को छोड़कर। हाइड्रोजन जो है वो एक गैस है, लेकिन हाइड्रोजन को छोड़कर बाकी जितने भी है, जैसे लिथियम है, लिथियम के नीचे आएगा सोडियम, सोडियम के नीचे आएगा पोटाशियम। ओके, तो आप देखेंगे कि ये तमाम लोग, जैसे सोडियम, लिथियम का एटॉमिक नंबर तीन, सोडियम का एटॉमिक नंबर ग्यारह, फिर ग्यारह के बाद इसमें और आठ अगर मिला लिए तो तो पोटाशियम जो है वो सोडियम के बाद यानी इधर यहाँ पे आठ एलिमेंट्स गुजरेंगे, और जाहिर सी बात है इस तरह से आठ अगर गुजर गए तो यहाँ पर आ जाएगा उन्नीस। ठीक है, तो इस तरीके से अनासिर जो है उनको उनकी पीरियाडिक टेबल्स, उनके इस पीरियाडिक टेबल के अंदर उनके एटॉमिक नंबर के हिसाब से उनको बिठाया गया है। अब हम इनसे रिलेटेड जो है सिर्फ एक बहुत ही ख़ास एक पॉइंट देखेंगे और फिर हम कोशिश करेंगे कि केमिकल रिएक्शंस जो होते हैं तो हम वो टॉपिक पर आ जाएं ताकि जो इम्पोर्टेंट जो पार्ट है हमारा केमिस्ट्री से रिलेटेड वो शुरू हो सके। आप लोग देखिए इसमें जो पहला ग्रुप है अगर हम उसको फर्स्ट ए ग्रुप नाम दें तो उसके अंदर सबसे पहले है हाइड्रोजन, फिर है लिथियम, फिर है सोडियम, फिर पोटेशियम वगैरह वगैरह। फिर इसके बाद है सेकंड ए, फिर उसके बाद है थर्ड ए, इस तरीके से एक के बाद एक एलिमेंट्स हैं। तो इन सब की स्टडी करना जो है, इन सब की पोजीशन पता करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि उनके बग़ैर आप केमिस्ट उनके बग़ैर आप CHEMICAL EQUATIONS को नहीं समझ पाएंगे। ये किस तरीके से CHEMICAL EQUATIONS लिखे जाते हैं, उनको बैलेंस कैसे किया जाता, उनको समझने के लिए ये सारी चीज़ों का आना जो है वो बहुत ज़रूरी है। आप देखिए यहाँ पर हाइड्रोजन वन, लिथियम थ्री, सोडियम ग्यारह, ये उन्नीस। तो अगर हम लिथियम देखें कि लिथियम के अंदर इलेक्ट्रॉन को कैसे बिठाया गया, इलेक्ट्रॉन की तरतीब, इलेक्ट्रॉन की तश्कील, जिसको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कहते हैं, यानी इलेक्ट्रॉन की तरतीब क्या होती है मदारों के अंदर अलग अलग। तो आप देखिए लिथियम के अंदर पहले मदार में दो इलेक्ट्रॉन आएंगे और दूसरे मदार में एक इलेक्ट्रॉन। जब हम सोडियम की बात करेंगे तो पहले मदार में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे में आठ इलेक्ट्रॉन, दो और आठ दस, इसके बाद ग्यारह है, एक बच गया तो वो एक इधर आएगा। ओके, जब हम पोटाशियम की बात करेंगे पहले में दो, दूसरे में आठ, तीसरे में आठ और चौथे में एक। आप लोग देखो दो और आठ, दस और आठ अठारह और एक उन्नीस, तो आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर एक इलेक्ट्रॉन। आप लोग देखो ये नंबर वन ग्रुप है और इनके आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर एक ही इलेक्ट्रॉन आ रहा है। मतलब ये हुआ कि जो ग्रुप का नंबर होता है वो आउटर मोस्ट ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन का नंबर होता है। यानी इससे हमको सीखने को क्या मिला, हम पीरियाडिक टेबल के अंदर किसी भी आंसर की पोजीशन को देखकर ये पता लगा सकते हैं कि उसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन कितने हैं। तो क्योंकि हाइड्रोजन, लिथियम, सोडियम, पोटाशियम ये लोग पहले ग्रुप में रहने वाले हैं, फर्स्ट ए ग्रुप के रहने वाले हैं, इसका मतलब इनके आखिरी मदार के अंदर एक इलेक्ट्रॉन होगा। ओके, क्लियर। ये है पीरियाडिक टेबल का फ़ायदा कि पीरियाडिक टेबल को देखकर हम आउटर मोस्ट ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन्स की तादाद को मालूम कर सकते हैं। आ, चलो इसकी एक और मिसाल ले लेते हैं हम लोग यहाँ पर। आप ऐसा इमेजिन करो, आप देखो कि सेकंड ए ग्रुप में आ जाते हैं, यहाँ पर है बेरिलियम, मतलब चार और छः, ठीक है, नहीं सॉरी चार और आठ, मास नंबर उसका आठ है। सोडियम के बाजू में यहाँ पर है मैग्नीशियम, मतलब बारह और चौबीस। पोटेशियम के बाजू में यहाँ पर कैल्शियम है, मतलब बीस और यहाँ पर उसका एटॉमिक मास नंबर चालीस के करीब है। चलो ठीक है, अब आप ये तीन अनासिर की एग्जांपल ले लो। आप लोग देखो बेरिलियम, बेरिलियम के पास एटॉमिक नंबर उसका चार है, इसका मतलब पहले ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन आएंगे, दूसरे में दो। मैग्नीशियम के पास बारह इलेक्ट्रॉन है, तो पहले में दो आएंगे, दूसरे मदार में आठ इलेक्ट्रॉन आएंगे, दो और आठ दस और उसके बाद बारह है, मतलब आउटर मोस्ट ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन आएंगे। कैल्शियम के बारे में देख लेते, पहले ऑर्बिट में दो आएंगे, दूसरे में आठ आएंगे, तीसरे में आठ आएंगे, दो और आठ दस और आठ अठारह, और इसके पास बीस है टोटल, मतलब आखिरी में दो बचे, आखिरी मदार के अंदर दो इलेक्ट्रॉन आएंगे। क्या समझ में आया आप लोग? देखो बराबर इस मिसाल को भी देखें अगर आप लोग, आप देखो ये लोग सेकंड ए ग्रुप में रहने वाले हैं और इनके आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन दो हैं। इसका मतलब वो एक रूल है, ये एक बिल्कुल एक सिंप्लीफाइड एक रूल बन गया कि पीरियाडिक टेबल का ग्रुप का जो नंबर होता है वो बेसिकली आउटर मोस्ट ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन को जाहिर करता है, बराबर है। तो कोई भी एलिमेंट जिस ग्रुप में रहेगा उस ग्रुप का नंबर उसमें मौजूद आखिरी मदार के इलेक्ट्रॉन का नंबर होगा। ओके, तो ये एक चीज़ हो गई। इसी तरह से हम थर्ड ए ग्रुप को भी स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। अब सवाल ये आएगा कि आ, हाँ, यहाँ पर एक छोटा सा मैं आपको बताना, जब पहले मैंने एक्चुअली मैं बताना भूल गया आपको, वो है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का कंसेप्ट। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का जो कंसेप्ट है वो ये है कि अलग-अलग मदारों में इलेक्ट्रॉन की तादाद अलग-अलग होती है, यानी इलेक्ट्रॉन को अलग-अलग आधार, अलग-अलग ऑर्बिट्स में डिवाइड किया गया है और उनको उनका जो डिवीज़न है अलग-अलग मदारों के अंदर उसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कहते हैं। और उसके लिए एक फार्मूला बनाया गया, वो ये है कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है वो कितने होंगे, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे टू टाइम्स एन स्क्वायर के बराबर। ये फॉर्मूला याद कर लो आप लोग, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हमेशा कितने होते हैं, टू टाइम्स एन स्क्वायर। अब आप देखो, अगर मुझे यहाँ पर फर्स्ट ऑर्बिट लेना है, पहला मदार, अगर मुझे पहले मदार के अंदर इलेक्ट्रॉन्स की तादाद देखना हो तो मैं एन की जगह पे वन ले लूँगा, तो वन का स्क्वायर यानी वन और वन इंटू टू यानी टू, तो पहले मदार में दो इलेक्ट्रॉन आएंगे। ओके, इसके बाद अगर मैं सेकंड ऑर्बिट अगर लेना चाहूँ तो सेकंड ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन आएंगे, एन की जगह पे टू ले लो तो टू का स्क्वायर होगा four, four into two is eight, यानी दूसरे मदार में आठ इलेक्ट्रॉन आएंगे। इसके बाद अगर मैं थर्ड ऑर्बिट लेता हूँ, तीसरा मदार अगर मैं लूँगा तो यहाँ पे तीन लेना पड़ेगा एन की जगह पर, तो एन की जगह पे तीन ले लो, तीन का स्क्वायर यानी नौ, नौ दूनी अट्ठारह, मतलब तीसरे मदार के अंदर अट्ठारह इलेक्ट्रॉन आएंगे। ओके, इस तरीके से आप कोई भी नंबर का ऑर्बिट ले सकते हो। कोई भी नंबर का ऑर्बिट अगर आपने लिए तो उसमें कितने इलेक्ट्रॉन होंगे उसके लिए आप ये वाला जो फॉर्मूला है ये फॉर्मूले पर से आप उसको कर सकते हो। ओके, तो ये एक कंसेप्ट आप ध्यान में रखिए नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का। ओके, अब मैं आपको बताता हूँ कि इसकी हमको ज़रूरत क्यों पड़ रही है, मतलब हमको आ, क्यों मालूम होना ज़रूरी है कि आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे और इससे क्या फ़र्क पड़ेगा, यानी इससे हम CHEMICAL EQUATIONS कैसे बना पाएंगे। तो वो अब मैं आपको एक मिसाल देकर समझाने की कोशिश करता हूँ। आप याद रखिए दुनिया में जितने भी एलिमेंट्स हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ रिएक्ट करते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि वो रिएक्ट क्यों करते हैं, क्यों, क्या रीज़न है कि वो एक दूसरे से अमल करते हैं, वो कीमियाई अमल के अंदर हिस्सा क्यों लेते हैं, तो इस सवाल का जवाब देने के लिए एक कंसेप्ट बनाया गया और वो कंसेप्ट है वैलेंसी का। उर्दू में इसे कहते हैं गिरफ्त। ओके, वैलेंसी। वैलेंसी का मतलब होता है एक रूल बनाया गया कि दुनिया का हर एलिमेंट चाहता है कि उसके आखिरी मदार के अंदर, आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर आठ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। ओके, ये आप याद रखिए, आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर आठ इलेक्ट्रॉन। तो आठ इलेक्ट्रॉन अगर बनाना है आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर, तो उसके लिए वो या तो इलेक्ट्रॉन देने का काम करता या इलेक्ट्रॉन लेने का काम करता। ओके, तो इसको कहते हैं ऑक्टेट। ओके, इंग्लिश में इसे कहते हैं ऑक्टेट, उर्दू में इसे कहते हैं मुसम्मन। तो मुसम्मन का कानून या ऑक्टेट रूल, ऑक्टेट रूल या मुसम्मन का कानून ये है कि दुनिया का हर एटम चाहता है कि उसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन हो, और ये इस ख्वाहिश की वजह से, मतलब आउटर मोस्ट ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन बनाने के लिए या तो वो इलेक्ट्रॉन लेता है या इलेक्ट्रॉन देता है। मैं अभी आपको कुछ मिसालें देकर बताऊंगा तो आपको और क्लियर समझ में आ जाएगा। जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन वो देता है या लेता है उस नंबर को वैलेंसी कहते हैं। ओके, बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि वैलेंसी का मतलब है number of electron in the outermost orbit, यानी आखिरी मदार में जितने इलेक्ट्रॉन हैं उनकी तादाद को वैलेंसी कहते हैं। ये गलत तसव्वुर है। वैलेंसी का मतलब आउटर मोस्ट ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन की तादाद नहीं है, बल्कि उसका रियल मतलब होता है ऑक्टेट पूरा करने के लिए जितने इलेक्ट्रॉन उसको चाहिए, जितने इलेक्ट्रॉन वो लेगा या देगा, उस नंबर को वैलेंसी कहते हैं। ओके, चलिए मैं एक दो मिसालें आपको देता हूं ताकि आपको क्लियर कट फिर ये चीज़ समझ में आ जाए। देखिए, अगर मैं यहाँ पर मिसाल के तौर पर सोडियम ले लेता हूँ मान लो, तो सोडियम का एटॉमिक नंबर है ग्यारह, ये आप लोग याद रख लो। ओके, अब ये एटॉमिक नंबर ग्यारह होने की वजह से इन ग्यारह इलेक्ट्रॉन्स को हमको तकसीम करना है अलग अलग मदारों में। ओके, तो यहाँ पर है पहला मदार, दूसरा मदार, तीसरा मदार, चौथा मदार, पांचवा मदार, ऐसे बहुत सारे ऑर्बिट होंगे एटम के अंदर। तो सवाल आएगा कि सोडियम के ऑर्बिट कितने होंगे और उसमें कहाँ कहाँ इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे। तो ग्यारह में से दो इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाएंगे। अभी मैंने आपको बताया था कि इलेक्ट्रॉन का फॉर्मूला क्या है, टू एन स्क्वायर। तो एन की जगह पर वन ले लो, वन का स्क्वायर यानी वन, वन इंटू टू यानी टू, तो यहाँ पे पहले मदार में दो इलेक्ट्रॉन आ गए। ओके, ग्यारह में से दो यहाँ चले गए। अब सवाल आएगा कि नंबर टू, नंबर टू में कितने आएंगे, तो यहाँ टू ले लो, टू का स्क्वायर फोर, फोर इंटू टू यानी एट, तो यहाँ पे आठ इलेक्ट्रॉन आ गए। तो अब टोटल इलेक्ट्रॉन ग्यारह थे, उसमें से दो यहाँ आ गए, आठ यहाँ आ गए, तो दो और आठ दस हो गए, बचे कितने, एक। तो वो एक इलेक्ट्रॉन डेफिनेटली यहाँ आएगा। ओके, और अगर ये एक इलेक्ट्रॉन यहाँ आ गया, इसका मतलब इसकी ज़रूरत ही नहीं है।
तो उसके अंदर टोटल मिला के तीन ही मदार होंगे, यानी सोडियम का जो जौहर है उसके अंदर तीन मदार होंगे मरकज़े के अतराफ़ में, तीन ऑर्बिट होंगे। पहले ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन, तीसरे ऑर्बिट में एक इलेक्ट्रॉन। अब सवाल ये आता है कि ऑक्टेट पूरा करना है, मुसम्मन का कानून याद करो। ओके, मुसम्मन का कानून, ऑक्टेट रूल याद करो। ऑक्टेट रूल का मतलब ये है कि दुनिया का हर एलिमेंट चाहता है उसके उसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर आठ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। अब आप गौर करो, सोडियम का आउटर मोस्ट ऑर्बिट ये है। ओके, अब इस आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर एक इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब ये हुआ कि वो आठ इलेक्ट्रॉन बनाने की कोशिश करेगा यहाँ पर, वो चाहेगा कि यहाँ पे आठ इलेक्ट्रॉन हो जाए एक की जगह पर, तो उसको सात इलेक्ट्रॉन लाना पड़ेगा। ओके, अब आप गौर करो, अगर उसको सात इलेक्ट्रॉन कहीं से मिलते हैं, किसी जगह, किसी और जगह से, कोई और एलिमेंट्स के साथ अगर उसको सात इलेक्ट्रॉन अगर मिलेंगे तो वो सात इलेक्ट्रॉन लाने की कोशिश करेगा। ओके, लेकिन यहाँ एक और तरीका ये है कि एलिमेंट्स शॉर्टकट भी यानी शॉर्टकट में भी काम करते हैं। ये सोडियम ये चाहेगा कि ऑक्टेट पूरा करना है तो सात इलेक्ट्रॉन लाना दूसरों से लेना है, या फिर एक काम किया जा सकता है कि अगर वो ये जो एक इलेक्ट्रॉन है वो ये इस इलेक्ट्रॉन को दे दे किसी को। ओके, अगर वो ये एक इलेक्ट्रॉन किसी को दे देता है तो आप लोग इमेजिन करो, अगर उसने ये एक इलेक्ट्रॉन दे दिया तो फिर ये ऑर्बिट ख़त्म हो गया, और अगर ये ऑर्बिट ख़त्म हो गया तो अब ये आउटर मोस्ट ऑर्बिट है और इसके अंदर आठ इलेक्ट्रॉन है, तो इसकी ख्वाहिश पूरी हो गई। आउटर मोस्ट ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। इसकी ख्वाहिश ये नहीं थी कि तीसरे मदार में ही आठ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, इसकी ख्वाहिश ये थी कि आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर आठ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। एक बार फिर से आप देखो, ये पूरी कहानी देखो, बहुत सिंपल है। यहाँ पर इसके बाद टोटल मिलाकर तीन ऑर्बिट हैं, पहले में दो, दूसरे में आठ, तीसरे में एक। ये इस जगह पर आठ बनाने का मतलब है कि सात इलेक्ट्रॉन दूसरे से लो, और इसका एक दूसरा तरीका ये है कि ये एक इलेक्ट्रॉन को दे दो किसी को। जब आप ये एक इलेक्ट्रॉन को किसी को दे देंगे तो फिर ये ऑर्बिट ख़त्म हो जाएगा और ये आउटर मोस्ट बन जाएगा, और आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर आठ इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। तो अब आप सोचो कि क्या सात इलेक्ट्रॉन गेन करना आसान है या एक इलेक्ट्रॉन लॉस करना आसान है? ओके, सात इलेक्ट्रॉन दूसरों से लाना आसान है या अपना एक इलेक्ट्रॉन दूसरों को देना आसान है? तो डेफिनेट बात है कि एक इलेक्ट्रॉन देना आसान है। इसका मतलब ये हुआ कि सोडियम जो है वो अपना वो एक इलेक्ट्रॉन इजीली दे देगा दूसरों को, और जैसे ही ये अपना एक इलेक्ट्रॉन दे देगा इसका आउटर मोस्ट ऑर्बिट नंबर टू वाला ऑर्बिट बनेगा और उसके अंदर आठ इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। मतलब इसकी आ, इसका जो ऑक्टेट रूल है वो उसके मुताबिक इसकी ख्वाहिश पूरी हो गई, आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर आठ इलेक्ट्रॉन आ गए। तो ये वजह है कि सोडियम जो है वो एक इलेक्ट्रॉन देने की कोशिश करता है, वो बहुत इजीली दो अपने आउटर मोस्ट ऑर्बिट का एक इलेक्ट्रॉन दे देता है। अब आप देखो, सोडियम का ये वाला जो ऑक्टेट है ये पूरा होने के लिए उसको एक इलेक्ट्रॉन देना पड़ा। ये एक इलेक्ट्रॉन उसने दिया, क्योंकि उसने एक इलेक्ट्रॉन दिया ताकि उसका मुसम्मन पूरा हो, उसका ऑक्टेट पूरा हो। इसका मतलब अगर आप इसकी वैलेंसी की बात करेंगे तो इसकी वैलेंसी एक होगी। ओके, इसकी जो वैलेंसी है वो एक आएगी। एक क्यों? क्योंकि उसने एक इलेक्ट्रॉन दिया है, एक इलेक्ट्रॉन देकर उसने अपना ऑक्टेट पूरा किया। ओके, तो ये था मामला वैलेंसी का कंसेप्ट समझने का। ओके, आइए हम अगली एग्जांपल की तरफ चलते हैं। अगली एग्जांपल जो है, हम सोडियम का बिल्कुल उल्टा एलिमेंट ले लेते हैं, जो राइट साइड से जो है मतलब सत्रहवें कॉलम के अंदर जो है, बराबर है, वो है क्लोरीन। तो चलो क्लोरीन के हम लोग ले लेते हैं मिसाल। क्लोरीन का एटॉमिक नंबर 17 है, ठीक है। अब ये 17 इलेक्ट्रॉन को हमको अलग-अलग ऑर्बिट में डिवाइड करना पड़ेगा। तो हम एक काम करते हैं, first orbit, second orbit, third orbit, fourth orbit, fifth orbit, बहुत सारे ऑर्बिट बना सकते हैं अलग-अलग, जितनी ज़रूरत होगी उतने ऑर्बिट हम बना लेंगे, ठीक है, अपनी मर्जी के हिसाब से। अब ये जो सात सत्रह इलेक्ट्रॉन जो है इनको डिवाइड करना है अलग-अलग जगहों पर। आप लोग देखो पहले ऑर्बिट, इस रूल के मुताबिक पहले ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन आएंगे, बराबर है। दूसरे ऑर्बिट के अंदर यहाँ पे टू ले लो तो टू का square four, four into two is eight, दूसरे ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन आएंगे तो आठ और दो दस इलेक्ट्रॉन हो गए। सत्रह में से दस इलेक्ट्रॉन दो ऑर्बिट में चले गए, अब बचे कितने, सात। तो तीसरे ऑर्बिट के अंदर सात इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। ओके, इसका मतलब ये वाले ऑर्बिट में कोई नहीं आएगा तो इनकी ज़रूरत ही नहीं है, ये खाली ऑर्बिट है। तो आउटर मोस्ट ऑर्बिट कौन है, थर्ड। तीसरा जो ऑर्बिट है, तीसरा जो मदार है वो हमारा आउटर मोस्ट ऑर्बिट बन गया क्लोरीन का। और इस आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर सात इलेक्ट्रॉन है। अब आप एक चीज़ देखो, ऑक्टेट पूरा अगर करना है, मतलब मुसम्मन का, का, का जो कानून है उसके मुताबिक अगर ऑक्टेट पूरा करना है तो इसमें यहाँ पर एक की कमी है, तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन दूसरों से लेना पड़ेगा। ओके, या फिर दूसरा तरीका यह है कि अगर ऑक्टेट पूरा करना है और ये ऑक्टेट है यहाँ पर, तो या तो ऑक्टेट बनाने के लिए एक इलेक्ट्रॉन दूसरों से लो, या फिर आप ये पूरे के पूरे सात इलेक्ट्रॉन दूसरों को दे दो। यानी सात इलेक्ट्रॉन का लॉस करना है या एक इलेक्ट्रॉन को लेना है दूसरों से, तो दोनों में से डेफिनेट बात है कि आसान काम ये रहेगा कि एक इलेक्ट्रॉन दूसरों से लो। तो ये जो आंसर है, ये जो क्लोरीन जो है हमारे पास, ये एक ऐसा एलिमेंट रहेगा जो सात इलेक्ट्रॉन दूसरों को देने की कोशिश बिल्कुल नहीं करेगा, बराबर है, क्योंकि सात इलेक्ट्रॉन देना जो है ये आसान काम नहीं है, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन लेना जो है वो बहुत आसान काम है। इसलिए इसकी टेंडेंसी ये रहेगी कि ये दूसरों से एक इलेक्ट्रॉन लेने वाला होगा। तो ये इजीली, मतलब आसानी के साथ में ये एक इलेक्ट्रॉन दूसरों से हासिल करेगा। और जैसे ही ये एक इलेक्ट्रॉन हासिल करेगा, आप देखो इसके पास यहाँ पे साथ में एक इलेक्ट्रॉन आ गया तो ये आठ बन जाएगा, यानी ऑक्टेट पूरा हो गया इसका। तो ऑक्टेट पूरा करने के लिए इसकी, इसको एक इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है। इसका मतलब इसकी जब हम वैलेंसी की बात करेंगे तो वो भी एक ही है।
तो क्लोरीन की जो वैलेंसी है वो एक है, हालांकि आउटर मोस्ट ऑर्बिट में इसके पास सात इलेक्ट्रॉन है। तो अगर किसी ने वो वाला कंसेप्ट अगर ध्यान में रखा कि आउटर मोस्ट ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन की जो तादाद है वो वैलेंसी होती है, तो फिर वो बिल्कुल गलत बात हो जाएगी। क्लोरीन, क्लोरीन की वैलेंसी सात नहीं है, बल्कि क्लोरीन की वैलेंसी एक है। ओके, क्लियर। तो ये था मामला वैलेंसी का। अब हम और एक स्टेप आगे बढ़ते हैं कि हमको ये वैलेंसी की ज़रूरत क्यों पड़ रही है, हम क्या रीज़न है CHEMICAL EQUATIONS के अंदर हमको इनकी कहाँ ज़रूरत पड़ने वाली है, किस चीज़ में, यानी इससे रिलेटेड सवालात कैसे बनेंगे और आ, हम उनको कैसे सिंप्लीफाई कर पाएंगे, तो उसको अब हम समझते हैं। आप देखिए, सबसे पहले मैं एक बहुत ही सिंपल सी एक एग्जांपल आपको कराने की कोशिश करता हूँ। आप देखिए, मान लो हमने एक एलिमेंट लिए सोडियम और एक दूसरा एलिमेंट लिए क्लोरीन। जाहिर सी बात है, जब सोडियम और क्लोरीन इन दोनों के दरमियान रिएक्शन होगी तो नतीजे में एक नया एलिमेंट तैयार होगा और उसको हम बोलेंगे NaCl। Okay, NaCl sodium chloride. Okay, चलो अब हम इसी मिसाल को और आगे बढ़ाते हैं। दूसरी मिसाल ले लेते हैं। मान लो हमने एक एलिमेंट लिए मैग्नीशियम, इसका क्लोरीन के साथ रिएक्शन करे, एक नया एलिमेंट तैयार हुआ मैग्नीशियम क्लोराइड। ओके, ये दूसरी मिसाल हो गई। इसके बाद मिसाल नंबर तीन ले लेते, एल्यूमिनियम ले लो एक मेटल, क्लोरीन ले लो नॉन मेटल, दोनों के दरमियान रिएक्शन हुई, एक नया एलिमेंट तैयार हुआ ए एल सी एल, मतलब एल्यूमिनियम क्लोराइड। अब मैंने आपके सामने तीन इक्वेशंस लिखा हूं। अब सवाल यह है कि ये तीनों इक्वेशंस राइट है, रॉन्ग है, क्या इनमें गलती है, क्या इनमें, क्या ये मुतवाज़न है, मतलब क्या ये बैलेंस रिएक्शंस है, नहीं है, कैसे है, क्या है, इनमें क्या कमी ज़्यादती है, वो हमको देखना है। तो इसको चेक करने के लिए रिएक्शंस के हिसाब से अगर बात करेंगे तो ये सब सही है, ये सारे रिएक्शंस होते हैं, ये सारे कंपाउंड बनते हैं, ओके। लेकिन आ, अब हमको इसके अंदर इनकी बारीकी के साथ में हमको इनकी जांच करना है कि रियल में ये क्या होते हैं। आप लोग देखो, सबसे पहले जब हम सोडियम की बात करेंगे तो सोडियम की वैलेंसी है प्लस वन और क्लोरीन की है माइनस वन, क्योंकि ये एक इलेक्ट्रॉन लेने की कोशिश करता, ये एक इलेक्ट्रॉन देने की कोशिश करता, ये दोनों आपस में जब मिलेंगे तो डेफिनेटली वो ये लोग बनाएंगे। इसका मतलब ये केमिकल रिएक्शन में कोई गड़बड़ नहीं है, ये बिल्कुल करेक्ट इक्वेशन है। ओके, आइए अब सेकंड इक्वेशन पे नज़र डालते हैं। आप लोग देखो, जब हम मैग्नीशियम की बात करेंगे, सेकंड इक्वेशन के अंदर है मैग्नीशियम। मैग्नीशियम कहाँ का रहने वाला है, आपके दिमाग में ये सवाल आना चाहिए। तो मैग्नीशियम सेकंड ए ग्रुप का है, पीरियाडिक टेबल आप अपने दिमाग में फिट करो। मैग्नीशियम सेकंड ए ग्रुप में रहने वाला है, इसका मतलब मैग्नीशियम की वैलेंसी दो है, इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन है, तो इसकी वैलेंसी जो है वो प्लस टू है। ओके, और जब क्लोरीन की बात करेंगे उसकी वैलेंसी वन है, माइनस वन, इसका मतलब क्लोरीन जो है वो कोई एक से ही मिलता है, लेकिन मैग्नीशियम एक से नहीं मिलता। इस, इसको अपनी वैलेंसी पूरी करने के लिए इसको दो की ज़रूरत पड़ेगी। इसका मतलब ये एक क्लोरीन से नहीं मिलेगा, बल्कि दो क्लोरीन से मिलना पसंद करेगा। ओके, समझ में आया? इसका मतलब ये हुआ कि जब हम ये वाली इक्वेशन को बनाने की कोशिश करेंगे तो अपने आप में ये इक्वेशन अभी फ़िलहाल गलत है, क्योंकि मैग्नीशियम एक क्लोरीन से नहीं मिलता, वो हमेशा दो दो लोगों से मिलता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर दो लगा देंगे। ओके, यानी मैग्नीशियम का जो रिएक्शन है वो एक क्लोरीन से नहीं होगा, बल्कि दो क्लोरीन के साथ में होगा, दो क्लोरीन के अलग अलग एटम से होगा, और ये दोनों क्लोरीन एटम मैग्नीशियम के साथ जब मिलेंगे तो ये बन जाएगा M G C L two. और अब आप देखो कि क्लोरीन की भी वैलेंसी पूरी हो गई, मैग्नीशियम की ख्वाहिश भी पूरी हो गई। मैग्नीशियम दो लोगों से मिलना चाहता था, उसको दो लोग मिल गए, दोनों क्लोरीन। क्लोरीन को एक से ही मिलना, एक से ही मिलता है क्लोरीन, तो ये एक क्लोरीन एक मैग्नीशियम से मिल गया, दूसरा क्लोरीन जो है वो भी यही मैग्नीशियम से मिल गया, मैग्नीशियम क्लोराइड तैयार हो गया। ये वेल, ये इक्वेशन अब करेक्ट हुई। ओके, अब आप तीसरी इक्वेशन देखो। तीसरी इक्वेशन के अंदर एल्यूमिनियम है। एल्यूमिनियम जो है, आपको सबसे पहला सवाल तो ये आएगा कि ये रहने वाला कहाँ का है, मतलब पीरियाडिक टेबल में इसकी पोजीशन क्या है। तो एल्यूमिनियम जो है वो थर्ड ग्रुप का रहने वाला है, तीसरे ग्रुप। और अगर ये तीसरे ग्रुप में है मतलब इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर तीन इलेक्ट्रॉन होंगे, और अगर इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में तीन इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब इसकी वैलेंसी तीन है। और अगर इसकी वैलेंसी तीन है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये तीन इलेक्ट्रॉन खोने की कोशिश करेगा। बाजू में क्लोरीन है, क्लोरीन को एक ही इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है, क्लोरीन हमेशा एक से ही मिलता है, एल्यूमिनियम एक से कभी नहीं मिलेगा, वो हमेशा तीन से मिलेगा। इसका मतलब यह है कि अगर इस एल्यूमिनियम की ख्वाहिश पूरी करना है तो यहाँ पर हमको तीन क्लोरीन लेना पड़ेगा, एक क्लोरीन से काम नहीं बनने वाला, तीन क्लोरीन लेना पड़ेगा। अब जब आप एक एल्यूमिनियम का तीन क्लोरीन एटम के साथ में रिएक्ट करोगे तो ये तीनों इसके साथ जुड़ जाएंगे, आपको मिलेगा A L C L three. अब आप देखो आपके पास जो चीज़ तैयार हो रही है वो बिल्कुल एक परफेक्ट, अब रिएक्शन बिल्कुल कंप्लीट हो गई। Aluminium chloride A L C L three, इसको एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड भी बोल सकते हो, इसको मैग्नीशियम डाइक्लोराइड भी बोल सकते हो, डाई यानी टू, ट्राई यानी तीन, और ये सोडियम क्लोराइड है, ये सिंगल क्लोराइड यानी क्लोरीन एक ही है उसके अंदर। तो अब ये रिएक्शंस जो है पूरी तरह से बैलेंस हो गए हैं, क्योंकि हमने इसके अंदर उनकी वैलेंसीज का, उनकी कमियतों का बराबर ख्याल रखे। अब इससे रिलेटेड जो सवाल एग्जाम में पूछ सकते हैं आपसे वो ये है कि कोई भी केमिकल इक्वेशन, कोई भी केमिकल रिएक्शन जो होती है, केमिकल इक्वेशन जो हम लिखते हैं, बैलेंस केमिकल इक्वेशन, वो कौन से कानून पर बेस्ड होती है, मतलब किस कानून को ध्यान में रखकर केमिकल इक्वेशन जो है उसको बैलेंस किया जाता। तो आप लोग याद रखिए उसका सीधा सिंपल सा जो जवाब है वो रहेगा law of conservation of mass, यानी कमैयतों की बका का कानून। हम ये चेक करेंगे कि जब भी कोई केमिकल इक्वेशन हम लिखें तो उसके अंदर रिएक्टेंट साइड मतलब ये वाली साइड जो आमिल अशिया है और ये हासिल अशिया है, तो रिएक्टेंट साइड में तमाम लोगों की कमियतें, तमाम अनासिर की कमियतें और प्रोडक्ट साइड में टोटल कमियतें वो बिल्कुल इक्वल आना चाहिए। अगर दोनों तरफ मतलब केमिकल रिएक्शन की रिएक्टेंट साइड और प्रोडक्ट साइड दोनों तरफ अगर कमियतें इक्वल आती हैं तमाम एलिमेंट्स की, तो ही जाकर वो केमिकल इक्वेशन जो है वो बैलेंस्ड मानी जाती है। ओके, मुझे पूरा यकीन है कि आपको ये एग्जाम्पल और वैलेंसी का जो तसव्वुर है वो आपको समझ में आ गया होगा। ओके, चलो एक मिसाल हम लोग और भी लेते हैं जो बहुत ही ज़्यादा आम फहम और बहुत ही कॉमन है। आप देखिए, मान लो कि हमने हाइड्रोजन गैस लिए, फिर हमने ऑक्सीजन गैस लिए, बल्कि इसको और भी मैं सिंप्लीफाई कर देता हूँ। मान लो कि हमने हाइड्रोजन लिए और हमने ऑक्सीजन लिए और हमको मालूम है कि इन दोनों को मिलाने पर पानी तैयार होता है और पानी का हमको फॉर्मूला पता है एच टू ओ। ओके, तो सवाल यह है कि क्या ये रिएक्शन ऐसा अगर लिखते हैं कि हाइड्रोजन में ऑक्सीजन मिलाया और पानी तैयार हुआ, ओके, तो ये रिएक्शन क्या सही होगी ऐसा लिखना? तो डेफिनेटली कंसेप्ट के हिसाब से ये बिल्कुल सही है। अगर आपने हाइड्रोजन में ऑक्सीजन मिलाया तो पानी बनता है, लेकिन ये केमिकल इक्वेशन के हिसाब से बैलेंस्ड नहीं है। इसमें ना तो वैलेंसी का ख्याल रखा गया, ना इसके अंदर किसी तरह की कोई क्वांटिटी का प्रोपोर्शन ध्यान में रखा गया। तो अब आपको हर चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा। अब आप देखो क्या करेंगे, हाइड्रोजन की वैलेंसी वन है, इसका मतलब हाइड्रोजन जो है वो एक से मिलना पसंद करेगा। अब हाइड्रोजन इतना ज़्यादा रिएक्टिव है कि वो अकेला एक हाइड्रोजन एटम रहता ही नहीं। जब भी एक हाइड्रोजन एटम होता है वो हमेशा एक दूसरे हाइड्रोजन के साथ मिलकर एक ग्रुप बना लेता है जिसको हम एच टू कहते हैं। ये हाइड्रोजन मॉलिक्यूल है, हाइड्रोजन गैस। ओके, तो हाइड्रोजन अकेला नहीं रहता बल्कि हाइड्रोजन हमेशा एच टू के फॉर्म में रहेगा। वही वाली कहानी ऑक्सीजन की है। ऑक्सीजन भी अकेला कभी नहीं रहता, वो भी इतना ज़्यादा रिएक्टिव है कि वो अपने आप के साथ जोड़कर एक मॉलिक्यूल बना लेता, हम उसको भी ओ टू बोलेंगे। तो इस तरह से हाइड्रोजन यानी H two molecule plus O two molecule यानी ऑक्सीजन मॉलिक्यूल दोनों मिले और पानी तैयार हुआ। ओके, चलो अब ये रिएक्शन हकीकत की तरफ बढ़ती जा रही है। मतलब पहले तो ये रैंडम थी, पहले मैंने लिखा था हाइड्रोजन और उसमें ऑक्सीजन मिला है और पानी मिल गया। अब ये कुछ तो भी साइंटिफिक बनते जा रही है। ओके, लेकिन अभी भी ये पूरी तरह साइंटिफिक या पूरी तरह से ये बैलेंस नहीं हुई है। ओके, अब हम थोड़ा सा मासेस को देखेंगे, कमियतों को देखेंगे कि दोनों तरफ कमियतें जो है वो बैलेंस हो रही हैं क्या। आप देखो इस साइड में अगर मैं हाइड्रोजन की तादाद गिनूँ तो वो दो है, ऑक्सीजन की तादाद अगर गिनूँ तो वो भी दो है, इस साइड में हाइड्रोजन की तादाद देखेंगे तो वो दो है, इस साइड में ऑक्सीजन की तादाद देखेंगे तो वो वन है। अब आप देखो यहाँ पर ऑक्सीजन अकेला एक ही है, तो law of conservation of mass जो है, यानी कमियतों की बका का जो कानून है, उसके हिसाब से अगर हम बात करेंगे तो जितने जौहर इधर होंगे उतने ही जौहर उधर होना चाहिए। सेम, जौहरों की तादाद कम ज़्यादा नहीं हो सकती। केमिकल रिएक्शन के अंदर लॉस ऑफ एटम नहीं होता। ओके, तो इसका मतलब क्या हुआ कि इधर अगर ऑक्सीजन दो है तो उधर भी ऑक्सीजन हमको दो बनाना पड़ेगा। अब यहाँ ऑक्सीजन दो बनाने का चक्कर जो है वो ये है कि हम एक काम करते हैं, यहाँ पे इसको दो से मल्टीप्लाई कर देते। अब देखो आप, जैसे ही मैंने यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई किया तो दो से ये हाइड्रोजन भी तो मल्टीप्लाई हुआ, तो हाइड्रोजन पहले से दो थे, उसको जब मैंने दो से मल्टीप्लाई किया तो टू इंटू टू, टू टू ज़ा फोर, मतलब हाइड्रोजन इधर चार हो गए। लेकिन ये दो से मल्टीप्लाई करने की वजह से ऑक्सीजन अब दो हो गए, तो यहाँ पर ऑक्सीजन दो आ गए। तो अब आप देखो ऑक्सीजन जो है वो बैलेंस हो गए। ओके, यानी इधर भी ऑक्सीजन दो है, इधर भी ऑक्सीजन दो है, लेकिन हाइड्रोजन का प्रॉब्लम हो गया, इधर हाइड्रोजन चार हो गए, इधर हाइड्रोजन दो ही है। तो इसको बैलेंस करने के लिए एकदम सिंपल है, अगर मैं यहाँ पर इस साइड में मुझे हाइड्रोजन चार करना है, उसका आसान आइडिया होगा यहाँ पे मैं डबल कर दूँ, यानी हाइड्रोजन को अगर मैं एच टू को दो से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो ये चार हो गए, इसका मतलब यहाँ पर अब हाइड्रोजन चार हो गए, हो गया बैलेंस। तो अब आपकी केमिकल रिएक्शन जो है, बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन, वो ये बनेगी कि two times hydrogen plus one times oxygen gives two times water. आया समझ में? तो ये था तरीका बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन लिखने का। यहाँ पर आप याद रखो कि ये जो है ये गैस फॉर्म में है, ये जो है ये भी गैस फॉर्म में है, लेकिन ये जो है ये लिक्विड फॉर्म में है। एच टू जो जो हमको इसमें मिलता है वो लिक्विड फॉर्म में मिलता है, तो इस तरह से उसमें लिक्विड फॉर्म भी लिखना चाहिए। तो ये थी कहानी केमिकल इक्वेशंस को बैलेंस करने की। मुझे यकीन है कि आपको आ, आज का ये जो लेक्चर है ये यहाँ तक पूरा समझ में आया होगा और आपने ये पूरा नोट डाउन भी किया होगा। अब आ, हम यहाँ पर एक छोटी सी एक मिसाल जो है वो आ, देखते हैं कि केमिकल इक्वेशंस जो है उनको हम और ज़्यादा बारीकी के साथ कैसे हम समझ सकते हैं या इससे रिलेटेड सवालात एग्ज़ाम में कैसे आ सकते हैं। तो आप देखिए, पहला सवाल जो यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है, सवाल नंबर एक, वो है एक मुतवाज़न कीमियाई मसावात खाली जगह पर मुनहसिर होती है। मतलब बैलेंस केमिकल इक्वेशन जो होती है तो वो काय पर बेस्ड होती है, किस चीज़ पर? चार ऑप्शंस आपको दिए हैं। पहला है law of conservation of mass, यानी कमियत की बका का कानून। दूसरा है लॉ ऑफ गैसियस वॉल्यूम्स, यानी गैस के हजम का कानून। तीसरा है एवोगैड्रोज लॉ, यानी एवोगैड्रो का कानून। और चौथा ऑप्शन है लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शंस, यानी ज़रबी तनासुब का कानून। तो देखिए, जैसा आ, हमने डिस्कस किए थे। जब हम किसी CHEMICAL EQUATION की हम बात करते हैं तो हम दोनों साइड में यानी रिएक्टेंट साइड और प्रोडक्ट साइड दोनों साइड हम कमियतों को देखते हैं, हम कमियतों को गिनते हैं यानी मास को देखते हैं कि रिएक्टेंट साइड का साइड का मास और प्रोडक्ट साइड जो है उसका मास इक्वल आना चाहिए। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारी जो कीमियाई मसावत जो होती है, केमिकल इक्वेशन जो होती है, तो वो law of conservation of mass पर बेस्ड होती है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होना चाहिए वो है law of conservation of mass, यानी कमियत की बका का कानून। ओके, तो इस तरह से हम इसको कर सकते हैं। जो सवाल आपको नज़र आ रहा है स्क्रीन पर वो है बेरियम क्लोराइड और एल्यूमिनियम सल्फेट के दरमियान कीमियाई अमल होता है, जिसके नतीजे में एल्यूमिनियम क्लोराइड और बेरियम सल्फेट का रसूब या प्रेसिपिटेट तैयार होता है। इस कीमियाई अमल की मसावात दर्ज ज़ैल है। P times B A C L two plus Q times A L two S O four by three gives R times A L C L three plus S times B A S O four. इस मसावात में ज़रीबों पी क्यू आर एस की कीमतें क्या होंगी? और नीचे आपको टेबल में चार अलग-अलग वैल्यूज़ जो हैं वो दी गई हैं। पी की वैल्यू, पी क्यू आर और एस की अलग-अलग वैल्यूज़ हैं। जैसे ए है थ्री वन टू थ्री, बी की वैल्यू है थ्री टू थ्री टू, सी है वन टू थ्री थ्री और डी है थ्री वन थ्री टू। तो इनमें से आपको सही जो आंसर है वो सिलेक्ट करना है। तो सबसे पहले आइए नज़र डालते हैं कि आ, इस इक्वेशन को हम बैलेंस कैसे करेंगे, क्योंकि जब तक हमको इसको बैलेंस करना नहीं आएगा तब तक हम इसको, इसमें P और Q और R और S की वैल्यूज़ जो हैं वो हम सही ढंग से कैलकुलेट नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम इसकी इक्वेशन जो है बनाते हैं। ओके, तो आप देखिए आपके सामने एक केमिकल रिएक्शन जो है जो लिखी हुई अभी हमने जो देखे सवाल में वो था P times B A C L two plus Q times A L two S O four by three gives R times A L C L three plus S times B A S O four. तो इसमें हमारा जो सवाल है वो ये है कि पी क्यू आर और एस की वैल्यूज़ हमको फाइंड करना है। ओके, इस तरह के सवालात आपसे पूछे जा सकते हैं। अ, साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि इस पर्टिकुलर रिएक्शन के अंदर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है और इस रिएक्शंस के ज़रिए हम बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं। ओके, तो चलो शुरू करते हैं इसको। पहले सबसे पहले तो आप याद रखिए कि यहाँ पर बेरियम जो है इसकी वैलेंसी दो है, मतलब ये दो लोगों से रिएक्ट होगा। तो अगर ये दो लोगों से रिएक्ट होगा तो ये B A C L two बिल्कुल सही है, यानी दो क्लोरीन के साथ में एक बेरियम। अ, इसके बाद आप याद रखो कि एल्यूमिनियम की वैलेंसी तीन है, ओके, और एस ओ फोर जो होता है तो उसकी वैलेंसी दो होती है।
SO4 जो है वो एक, मतलब आप उसको, ये एक तरह का एक आयन है, ओके। और ये जो आयन होता है तो इसकी वैलेंसी दो है, मतलब ये दो लोगों से मिल सकता है। तो यहाँ पर ये कंपाउंड भी बिल्कुल सही है, यानी एल्यूमिनियम के साथ में तीन जुड़े हैं, SO4 के लिए दो, तो इस तरह से दोनों की ख्वाहिश पूरी हो गई, ओके। आ, वैसे ही एल्यूमिनियम के साथ में यहाँ पे तीन क्लोरीन मिले हैं, मतलब ये भी परफेक्ट है। बी ए का की वैलेंसी दो है, मतलब बेरिलियम, बेरियम जो है वो दो से मिलता है और SO4 की भी दो है, तो वो भी कंपाउंड बिल्कुल सही है। मतलब वैलेंसी के लिहाज से इक्वेशन बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम आगे बढ़ाते हैं। अब हमको देखना है कि यहाँ पर इनकी वैल्यूज़ क्या हो सकती है। तो हम law of conservation of mass को अप्लाई करेंगे, मतलब हम देखेंगे कि दोनों साइड में कमैयतों को बैलेंस करना है। इस साइड में हम पहले केमिकल्स ले लेते हैं, बेरिलियम, बेरियम, उसी तरह से क्लोरीन, उसी तरह से एल्यूमिनियम और उसी तरह से SO4। याद रखो SO4 को एक साथ लेना पड़ेगा। SO4 जो है वो एक ही एंटिटी है, मतलब वो एक्चुअली एक ही चीज़ है, एक, एक ही आयन बोलेंगे हम उसको। हम उसमें ऐसा नहीं बोलेंगे कि S अलग है और चार मरतबा ऑक्सीजन अलग अलग है, ओके। इस तरह से लेना है। चलो देखते हैं, बेरियम इस साइड में कितने हैं, तो एक ही है, एक्चुअली वो P है लेकिन वो हम बाद में P का अंदाज़ा लगा लेंगे। तो बेरियम इधर एक है। क्लोरीन इस साइड में क्लोरीन कितने हैं, तो दो है। एल्यूमिनियम इस साइड में क्लोरीन एल्यूमिनियम दो है, इस साइड में SO4 कितने हैं, तो तीन है, ओके। ये हो गया एकदम रफ तरीके से अगर करें तो। तो ये हो गए रिएक्टेंट साइड में, यानी अनासिर जो है वो इतने हैं। चलो राइट साइड में अनासिर देख लेते हैं। अब राइट साइड के अंदर सबसे पहले बेरियम, फिर क्लोरीन, फिर एल्यूमिनियम और फिर SO4। तो देखो बेरियम, उस साइड में बेरियम कितने हैं, तो बेरियम एक है, वो वहाँ पर अकेला है बेरियम। क्लोरीन, उस साइड में क्लोरीन देखो, क्लोरीन यहाँ पर तीन है, तो ये तीन। एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम वहाँ पर एक साइड एक। SO4, SO4 वहाँ पर कितने हैं, एक है। चलो देखो अब अगर हमको इनको बैलेंस करना है तो अब इस पिक्चर को वैसे ही क्लियर करना पड़ेगा। आप लोग देखो सबसे पहले बेरियम इधर एक है, इधर भी एक है, इसका मतलब क्या हुआ कि दोनों तरफ बेरियम बिल्कुल बैलेंस्ड है। अब अगर बैलेंस्ड है यानी बेरियम का अगर कोई मसला नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो इसका मतलब ये एक हमारे पास एक हिंट आ गया कि बेरियम की इधर वाली तादाद और उधर वाली तादाद सेम है। बेरियम की इधर वाली तादाद P है और बेरियम की इधर वाली तादाद S है, इसका मतलब ये हिंट आ गया कि P जो है वो S के बराबर है। ओके, देखो ये आप इस तरीके से अकलमंदी से इसको सॉल्व करेंगे बराबर। ओके, चलो ठीक है, तो ये पहली स्टेप हो गई, हमको एक हिंट तो मिल गया कि P और S दोनों सेम होना चाहिए। ठीक है, और आगे बढ़ाते क्लोरीन को चेक करते। देखो आप क्लोरीन इधर दो है, इधर क्लोरीन तीन है, इसका मतलब क्लोरीन बैलेंस नहीं है, तो आप क्लोरीन, क्लोरीन को बैलेंस करना पड़ेगा। क्लोरीन को बैलेंस बनाने का आसान आइडिया ये रहेगा कि आप इस साइड में क्लोरीन को इधर दो होने की वजह से इसको दो से मल्टीप्लाई कर दो और इधर तीन होगी होने की वजह से इसको दो, इसको तीन से मल्टीप्लाई कर दो। तो देखो अगर मैं इसको तीन से मल्टीप्लाई करता हूँ तो यहाँ पर ये छः बन जाएगा, और अगर मैं इसको दो से मल्टीप्लाई करता हूँ तो यहाँ पर ये छः बन जाएगा, मतलब ये बैलेंस हो जाएगा। तो अब मेरे पास एक आसान आइडिया आ गया कि क्लोरीन को मुझे इधर तीन से मल्टीप्लाई करना है। अब देखो क्लोरीन यहाँ पे दो है और इसको मुझे छः बनाना है, इसका मतलब तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मुझे इस जगह पर डेफिनेटली तीन से मल्टीप्लाई करना है। तो मुझे तो P की वैल्यू मिल गई, P की वैल्यू तीन आ गई, साथ ही साथ मेरे पास S की वैल्यू भी आ गई, S भी तीन है, बराबर है। मतलब जो चार ऑप्शन दिए गए हैं अब आप उस पर भी नज़र डाल दो, नज़र डाल सकते हैं आप लोग कि P कितना है और S कितना है। तो P भी तीन होना चाहिए और S भी तीन हो-, तीन होना चाहिए, तो दोनों की वैल्यू आ गई। ओके, तो चलो मैं यहाँ पर भी तीन लिख देता हूँ क्योंकि ये हमारा हिंट तो आ ही गया। ओके, अब एक और चीज़ है, एक और आइडिया आ गया यहाँ पर। क्लोरीन को मुझे छः बनाना था, ये तीन थे, तो इसको छः बनाने के लिए मुझे यहाँ पे दो लेना पड़ेगा। तो मतलब अब मेरे पास आर की वैल्यू आ गई दो। तो देखो एकदम परफेक्ट, एकदम सिंपल तरीके से, यानी क्लोरीन को बैलेंस करा, आर की वैल्यू आ गई, और बेरियम को और क्लोरीन दो लोगों को बैलेंस किया तो पी और एस भी मिल गए, आर भी मिल गया। अब सिर्फ प्रॉब्लम बचा है किसका, क्यू का। उसके लिए एल्यूमिनियम को देख लेंगे। देखो इधर एल्यूमिनियम दो है, इधर एल्यूमिनियम एक है, तो एल्यूमिनियम को मुझे नहीं, इस साइड में एल्यूमिनियम यहाँ दो से मल्टीप्लाई करें तो अब ये एल्यूमिनियम दो हो गए, बराबर। तो अब आप एक चीज़ देखो कि एल्यूमिनियम एक तरह से बैलेंस है, यानी एल्यूमिनियम का अभी कोई मसला नहीं है। अगर कोई मसला नहीं है तो यहाँ एल्यूमिनियम दो है, ये एल्यूमिनियम अपने आप में दो है, तो इसका मतलब इसको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। कुछ करने की ज़रूरत नहीं है मतलब इसकी वैल्यू वन होना चाहिए। कुछ नहीं करना है मतलब क्यू बराबर वन, यानी एक से मल्टीप्लाई करना है, तो बाकी सारे लोग तो ऑलरेडी बैलेंस हो ही गए ना। वैसे भी अच्छा एक और चीज़ देख लो, यहाँ पे ये तीन से मल्टीप्लाई करें तो इधर ये एस ओ फोर भी तीन हो गए, तो ये बैलेंस हो गया, मतलब मसले सारे ख़त्म हो गए। तो क्यू की वैल्यू कितनी आ गई, वन। ओके, यानी एल्यूमिनियम पर से हमने अंदाज़ा लगा लिया कि क्यू की वैल्यू जो है वो वन होना चाहिए। तो फिर अब हमारे पास जो आंसर्स आ रहे हैं, जो हमारे को जो कोएफिशिएंट्स जो हैं, तो कौन कोएफिशिएंट है, P Q R S. P की वैल्यू तीन, क्यू की वैल्यू वन, आर की वैल्यू टू, एस की वैल्यू तीन। तो ये वाला आंसर हमारा करेक्ट आएगा। मतलब जो सवाल आपको दिया गया था उस सवाल के अंदर ऑप्शन वन जो है वो आपका करेक्ट आंसर होना चाहिए। ओके, तो ये थी कहानी इस पर्टिकुलर रिएक्शन की। अब मैं आखिरी में इस रिएक्शन से रिलेटेड आपको कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। आप देखो इसमें एक बहुत चीज़, बहुत बढ़िया चीज़ जो हमको इसमें सीखने को मिल रही है वो है कि बेसिकली ये रिएक्शन किस टाइप की है उसको आप एक बार अच्छे से समझ लो। आप लोग देखो, मान लो एक एलिमेंट मेरे पास मान लो ए है जो कि पॉजिटिव नेचर वाला है और उसके साथ में एक एलिमेंट है जो बी निगेटिव वाला है। इसको मैं रिएक्ट करता हूँ एक तीसरे एलिमेंट के साथ में, एक नए एलिमेंट के साथ में जिसका, जिसके अंदर दो लोग हैं सी और डी, और वो भी प्लस और माइनस वाले नेचर के हैं, यानी उसके अंदर एक पॉजिटिव आयन है और एक निगेटिव आयन है। तो ये मेरा पहला रिएक्टेंट, ये मेरा दूसरा रिएक्टेंट। जब ये आपस में जुड़ेंगे, जब आपस में ये रिएक्शन करेंगे तो इसका पॉजिटिव इसके निगेटिव के साथ मिलेगा। मतलब यहाँ पर ये ऐसा हो जाएगा, ये ए प्लस और डी माइनस प्लस इसका निगेटिव इसके पॉजिटिव से मिलेगा, मतलब सी प्लस और बी माइनस। ये वाली रिएक्शन के अंदर आप लोग देखो कि ये लोग आपस में अदला बदली कर रहे हैं, यानी कहीं ना कहीं इसके अंदर एक्सचेंज जैसा होते हुए नजर आ रहा है। इसका एलिमेंट इसके साथ मिला, जैसे आप देखो ये जो ए है इसके साथ में डी आ गया और ये जो बी है ये सी के साथ चला गया। इसका मतलब ये हुआ कि इसमें डिस्प्लेसमेंट दो बार हुआ, इसमें जो हटाव का जो अमल हुआ डबल हुआ, इसलिए इसको बोलते हैं डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। यानी इस तरह की जो रिएक्शन होती है ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहलाती है। यानी इसको उर्दू में हम कहेंगे दोहरे हटाव वाली दोहरे हटाव वाला अमल। तो दोहरे हटाव डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है ये, और डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होने की वजह से इसके अंदर हमको दो मरतबा डिस्प्लेसमेंट होते हुए दिखाई दे रहा है, यानी दो लोग जो हैं वो डिस्प्लेस हो रहे हैं इसके अंदर। ओके, क्लियर। तो इस तरीके से भी मैं इस टाइप का भी सवाल आपसे पूछ सकते हैं एग्जाम के अंदर कि ये जो केमिकल रिएक्शन जो हो रही है तो ये कौन सी नौइयत की है, मतलब किस टाइप की रिएक्शन है, तो ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। ओके, इसी तरह से और भी बहुत सारी केमिकल रिएक्शंस के बहुत सारे सवालात बनाए जा सकते हैं जो हम इंशाल्लाह अगले लेक्चर में हम उनको देखेंगे। आज के लेक्चर के लिए बस ये दो सवाल काफ़ी हैं और अभी आप इससे रिलेटेड जितनी भी आप नॉलेज जमा कर सकते हैं या जितनी भी स्टडी आप कर सकते हैं तो वो आप कीजिए। इंशाल्लाह इसके बाद वाले लेक्चर के अंदर हम और आगे के जो कंसेप्ट है केमिस्ट्री मतलब CHEMICAL EQUATIONS के, केमिकल रिएक्शंस के, वो हम इंशाल्लाह अगले लेक्चर में करने की कोशिश करेंगे। ओके, कीप स्टडीइंग। अल्लाह हाफिज़।